गुड मॉर्निंग बच्चों। पिछले कक्षा में मैं भगवान को कौन सा फूल पसंद लगेगा उसके बारे में बोली थी। कमल फूल लाने के लिए दोनों भी साहस कर रहे हैं। दोनों भी मतलब खुशबू और पंखुड़ी। उसके बारे में next page number ten last two para है। परंतु वह तालाब तो मेरे बाबा का है, पंखुड़ी ने कहा। देखिए, इस वाक्य को किसने किससे कहती है? पंखुड़ी ने खुशबू से कहती है। पता नहीं था इस तरह ये बोल सकती है। किसने इस तरह सोचती है? खुशबू। मालूम नहीं था कि पंखुड़ी इस तरह जवाब देगी। मन में ही इसने नहीं सोची थी कि इस तरह ये जवाब देगी। जवाब अपोजिट सवाल। वह थोड़ा उदास हो गई। ये बातें सुनकर वो साइलेंट हो गई। दो तीन मिनट साइलेंट हो गई और बोली, हो सकता है, पर वहाँ तो कोई भी नहीं जाता। ओके, तुम्हारा बाबा का हो सकता है, पर उस जगह पर कोई भी नहीं जा सकता। कमल वहाँ खिलते रहते हैं और फिर अपने आप वही जड़ भी जाते हैं। वो खिलते हैं, जड़ जाते हैं। उस जगह पर वो फूल तोड़ने के लिए कोई नहीं जा सकते। मैंने ही कमल वाली जगह खोजी है। मैंने ही क्या खोजी है? कमल वाली, कमल फूल की जगह खोजने वाली कौन है? खुशबू है। पर उसका अधिकार चलाने वाली कौन है? पंखुड़ी है। कमल वाली जगह खोजी है, इसलिए वे कमल के फूल तो मेरे हुए ना। उस जगह को खोजने वाली मैं हूँ, इसलिए वो फूल मेरे हुए ना। क्यों इस तरह वादा कर रहे हैं? मतलब पुजारी ने भगवान को पसंद होने वाले फूल के बारे में बोले थे, इसलिए इस तरह दोनों भी झगड़ रहे थे। पंखुड़ी बोले, ऐसे कैसे तुम्हारे हुए? वह तालाब तो मेरे बाबा का है। देखिए किसने प्रश्न की? पंखुड़ी ने किससे? खुशबू से। खुशबू बोली, तो क्या हुआ? तुम्हारा बाबा हो, बाबा का तालाब हो तो क्या हुआ?
किसकी प्रश्न? खुशबू की। फिर पंखुड़ी ने कहा तो इसका मतलब साफ है कि उन फूलों पर मेरा ही अधिकार बनता है। वो मेरा बाबा का है वो तालाब, उस तालाब में वो फूल खिले हैं, मतलब मेरा अधिकार ज़्यादा है, इसलिए वो फूल मेरा है। इस तरह कहते हुए उससे वादा की। इस बातचीत के बाद दोनों के बीच अनबन हो गई, थोड़ा गड़बड़ हो गई, इसलिए दोनों भी बिना बातें उस उपवन से आए। उस दिन रास्ते में पशु पक्षी भी उदास थे। देखिए, दोनों में झगड़ने के कारण से बिना बातें घर आए। वो वो दोनों आने वाले रास्ते में पशु पक्षी भी दोनों उदास हो गए थे। वो दोनों लड़कियों भी और ये पशु पक्षियों भी, दोनों भी उदास हो गए थे। Next page eleventh first para. अगले दिन जैसे ही सूरज उगा तो खुशबू पहाड़ी पार करके, खुशबू पहाड़ी पार करने के लिए निकली। नेक्स्ट डे सुबह होते ही, कब उगता है सूरज? सुबह। किस ओर उगता है? पूर्व और पश्चिम की ओर उगता है, पूर्व की ओर उगता है। कब डूबता है? उगना अपोजिट डूबना, शाम को। अगले दिन जैसे ही सूरज उगा तो खुशबू पहाड़ी पार करने के लिए निकली। क्यों पहाड़ी को पार करने के लिए निकली खुशबू? कमल का फूल लाने के लिए। उसने देखा आसमान में नारंगी सूरज जो दिखाई पड़ रहा था। देखिए, साढ़े छः साढ़े पाँच बजे के समय वह पहाड़ी पार करने के लिए निकल रही है। आसमान आसमान अपोजिट भूमि। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, सुबह सुबह जा रही है, साढ़े पाँच साढ़े छः बजे के समय। पहाड़ी पार करके तालाब तक पहुंचकर उसे बहुत दुखी हुई, सॉरी बहुत खुशी हुई। पहाड़ी पार करके तालाब तक पहुंचकर उसे बहुत खुशी हुई, क्योंकि वो फूल मेरी है, ये मन में रख करो, ये उसको बहुत खुशी होने लगी। परंतु यहाँ उसे अपनी सहेली पंखुड़ी की याद आई।
किसको? खुशबू को किसकी याद आई? दोस्तनी पंखुड़ी की याद आई। याद अपोजिट भूल, और वह उदास हो गई। उसकी याद आकर उसने साइलेंट हो गई। किसने साइलेंट हो गई? पंखुड़ी ने। तभी उसके लिए दिल की धड़कन तेज हो गई। देखिए उसकी दिल की धड़कन क्या हो गई? तेज। तेज अपोजिट क्या है? मंद। उसने देखा कि पंखुड़ी तालाब से कमल के फूल हाथ में लेकर चली आ रही थी। उसने देखा पंखुड़ी तालाब से किसने पहाड़ी पार करके फूल लाने के लिए चली गई? पंखुड़ी वो फूल लेकर हाथ में कमल के फूल है, वो लेकर आ रही है पंखुड़ी। पंखुड़ी को देखकर खुशबू झाड़ी के पीछे छिप गई। वो दोस्तनी को देखकर खुशबू क्या की? झाड़ी के पीछे छिप गई। क्यों? वो उसको बिना कहे उस जगह पर चली गई है, इसलिए पंखुड़ी जल्दी जल्दी पहाड़ी पर चढ़ी। क्या करती है वो फूल लेकर मंदिर की ओर बढ़ी। क्या लेकर मंदिर की ओर बढ़ी? कमल का फूल। यह सब देखकर खुशबू की आंखों में आंसू आ गई। देखिए ये दोनों भी बहुत दोस्त नहीं थे, इसलिए ये समझ कर उसको बहुत दुख होने लगा। दोस्त में भी इस तरह छल कपट, इस तरह धोखा, ये सोचकर उसने रो रही है। खुशबू को बहुत दुख हुआ कि उसकी सबसे प्यारी सहेली है, बहुत जन है सहेलियां, पर उससे उसकी सबसे प्यारी सहेली मतलब ये है, इसीलिए उसको बहुत दर्द होने लगा। उनके साथ छल कपट किया है। इस तरह रहने वाले प्यारी सहेली ने भी मुझे क्या किया है? छल कपट, धोखा। पंखुड़ी सीधी मंदिर पहुंची। दापू बाबा स्नान करके लौट आए थे और पूजा करने जा रहे थे। किसी के आने की आवाज़ सुनकर उन्होंने पूछा, कौन है? उसको दृष्टिहीन थे, इसलिए दिखता नहीं थे। उसने आवाज़ सुनकर ये आने वालों को पूछा, कौन है?
किसने पूछा इस प्रश्न को? पुजारी दापू बाबा ने पूछा। मैं कमल के फूल लेकर आई हूँ बाबा। किसकी वो उत्तर? देखिए आगे आएगा। बहुत अच्छा, मैं तुम्हारे नाम से यह फूल ठाकुर जी को चढ़ाऊंगा। देखिए बच्चे, चढ़ाऊंगा यह वाक्य किस काल में है? देखिए बच्चे, काल में तीन प्रकार है, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यत काल। यह फूल ठाकुर जी को चढ़ाता हूँ मैं, यह वाक्य है वर्तमान काल। यह फूल ठाकुर जी को चढ़ा, यह वाक्य है भूतकाल। चढ़ाऊंगा भविष्यत काल। इस तरह अनेक एग्जाम्पल मिलेंगे बच्चे। परंतु मैं तुम्हें एकदम पहचान नहीं पा रहा हूँ, तुम खुशबू हो ना? ये खुशबू नहीं है। ये प्रश्न पूछते हैं दापू बाबा पुजारी ने, उसका उत्तर क्या देती है बाद में देखेंगे बच्चे दूसरी कक्षा में।